नमस्कार दोस्तों, Knowledge of चानल में आप सभी का स्वागत है, Let's Learn Together. आज के वीडियो में अबलब ओनिंग के विबारे में बात करने वाले हैं, और How to install retractable ओनिंग, एक practical वीडियो भी देखने वाले हैं. अगर आपको ओनिंग related कुछ भी inquiry है, तो description में दिये गए नमबर पे आप contact कर सकते हैं. What is owning? Owning means एक शामियान होता है, क्यानवास या अन्यसामगर की एक sheet जो एक frame पर फैली होती है, और जिसका उपयोग दुकान की खड़की, दरवाजे या जहाज के डेक से धूप या बारिश को दूर रखने के लिए किया जाता है. मजबूत कपड़े की एक चादर जो धूप या बारिश से बचने के लिए दरवाजे या खिड़की के उपर से फैली होती है. What is retractable owning? Retractable owning मतलब एक ऐसा शामियाना होता है, जिसको उपयोग करता की जरूरतों के आधार पर manually या फिर mechanical उसको वापस लिया जाता है और खोला जा सकता है, retract किया जा सकता है. और उसका उपयोग चाया और उपनियता प्रदाम करना, आपके परियोश को सुन्दर बनाना और अतिरिक्त उपयोगी बाहरी स्थान बनाने के लिए और आपके website स्थान को brand बनाने के लिए भी किया जा सकता है. यह हम देखेंगे retractable awning installation का practical वीडियो, सबसे पहले वी चर्जा के अपर दोनों साइड में bracket fix किये जाते हैं, यह आप देख सकते हैं, bracket fix कर रहे हैं, यह दोनों साइड में bracket fix कर रहे हैं, यह bracket fix करने के बाद में इसमें टॉप में यह PVC फैब्रीक शीट बैठाय जाता है, यह देखेंगे अब यह size के साथ से चेक कर रहे हैं, इसको बाद में इसको बैठाएंगे, यह जो material दीख रहे हैं, यह sheet PVC फैब्रीक है, यह excess है, उसको cut कर रहे हैं, यह retractable learning का एक benefit है, जब आपको जरूरत नहीं है, तो आप उसको fold करके या फिर open में पूरानी position में रख सकते हैं, जब जरूरत है तो उसको open कर सकते हैं, यह bracket को waiting कर रहे हैं, waiting करके उसको top का fix किया जाता है, स्कोर पाइप है, स्कोर पाइप के उस्ट्रक्चर के उपर हो, फीवी से फैब्रीक लगाए जाता है, यह अभी ओनिंग देख सकते हैं, यह अभी ओनिंग उदर उपर में fix किया है, यह bottom view है, नीचे से हम देख रहे हैं, यह ओनिंग जो bracket fix किया है, वो bracket के अंदर इसको fix किया जाता है, इसको fix कर रहे हैं, और यह fix करने के बाद में, इसमें एक stick है, वो sticks गुमाने से यह open होता है, झीचे हैं यह compliments, जीचे हैं, पस्क्षै एक जएख सोटेंगे, जैसो बाद किया camera भे और आच में जएखाया है, जैसे हाँ एक जा हैं, में दोनों सेट में उस पर कई फिक्स कर देते हैं उसके उपर उपर का जो Sheet है उफ들 उप살 कर या नहीं उपन कर सकते हैं और फिर पूराने पोजिशन में फोड कर सकते हैं गला सेगेधिकिर यह arms open हो रहे है हुआ अबी जैसे है जैसे गुमारा है यह देख सकता है यह जैसे गुमारा रहे हैं यह warning open हो रहा है यह arms के थ्रूप हो रहा है करे टेक्रै जब आपके जरूरत नहीं हो तो उसको पुराने पोजिशन में आप लाके रख सकते हैं यह दिखिए अभी ओपन हो गया है यह उपन होने बाद में ऐसा दिखता है अगर बहुत ही ज़्यादा हेवी विंड है तो उसको आप रस्ती लागा के नीचे बान के रख सकते हैं ताकि वह उसको उपर ना उड़े यहाँ विंड फ्लो उपना कम है इसलिए रसी लगाने के ज़रूरत नहीं है हेवी विंड फ्लो के लिए रसी लगाना ज़रूरी होता है एक कैंटी लीवर टाप स्ट्रक्चर है यह आप देख सकते हैं यह दिखें यह जो साइड में ग्याप है वहां पूरा सीलन लगा रहे हैं सीलन लगाने के बज़े से यहां कोई लीकेज नहीं होगा वहाम से गिखें लगाने के लगाने के लिए दुओ मुझा घगाम आप होगा है अंद लगाने कोई वहां कोई आप उर्ट जोथ दोवाई रहे हैं अंद रहे हैं अंद प्लो प्लो कोई लगा है आज कर वीडियो आपको कैसा लग आप जरूर कमेंगे अगर पहले वारा चानल देख रहे तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राब कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो का नूटिपिकेशन आपको मिल सके धन्यवाद प्याँ टूर को जरूर कीजिए जरूर के वीडियो का नूटिए ताकि लग एंड़ है वीडियो का जरूर को जरूर को जरूर का वीडियो झाल झाल झाल